नमस्कार, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप म्हारो राजगढ़ का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त हम ग्राम पंचायत गागोरनी में मौजूद है। चुनावी माहौल है, गलियों में पोस्टर लगाए जा चुके हैं और अब जो है वो चुनावी तैयारियां जो है वो चरम पर है। हमारे साथ जो पूर्व में सरपंच थी उनके बेटे बैठे हुए हैं। हम उनसे पूछेंगे कि पूर्व में उन्होंने क्या काम किया है और वर्तमान में उन्होंने अ, अभी नया प्रत्याशी उतारा है मैदान में, इनकी तरफ से प्रत्याशी खड़े हुए हैं। तो हम उनके हक में भी सवाल पूछेंगे कि विकास कार्यों के लिए वो अगला कदम क्या उठाएंगे, अगले कौन से वो काम होंगे जिनकी तर्ज पर वो गागोरनी को सौगात देने वाले हैं और जो अन्य पांच ग्राम जो जुड़े हुए हैं इस पंचायत से उनको भी। तो इंटरव्यू का अंत तक देखिएगा, गागोरनी के लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपके प्रत्याशी की बात, आपके विकास के हक की बात जनता तक पहुंच पाए और घर घर में इस इंटरव्यू को देखा जाए। हम चाहते हैं कि देखा जाना भी चाहिए, इसलिए देखा जाना चाहिए क्योंकि ये नया प्रचार है, ये डिजिटल प्रचार है और डिजिटल प्रचार को जन जन तक पहुंचाना हमारा कर्तव्य है। हम मोबाइल चलाते हैं तो हमारा प्रत्याशी किस तरह की बात कह रहा है हमारे गांव के लिए, इसलिए हम चाहते हैं कि इंटरव्यू को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और क्या है ना कि ये जो बातें हैं ये रिकॉर्डेड बातें हैं, ये कभी डिलीट नहीं होगी चैनल से। तो जो वादे करेंगे हम उन वादों पर टिप्पणी भी देंगे कि अगर आपने वो वादे बाद में पूरे नहीं किए तो हम इस वीडियो को रिपीट चला करके वो काम आपसे पूरे करवाएंगे। ठीक बात है भाई साहब?
जी बिल्कुल।
आपकी मम्मी जी का परिचय जानना चाहते थे।
सबसे पहले तो माता बहनों, ग्रामवासियों को सभी को मेरा नमस्कार। मैं संदीप शर्मा, मेरी माता जी संतोष भाई रामप्रसाद पूर्व में सरपंच थी और पूर्व में कई सारे काम कराए, जैसे कि जब शुरुआत में जब सरपंच बने थे उस समय पे मतलब मुश्किल से दो या तीन कॉलोनियों में मतलब गलियों में सीसी थी। आज एक भी गली आपको ऐसी नहीं मिलेगी जहाँ आपको सीसी रोड नहीं मिलेगा। उसके बाद में तीन आंगनबाड़ियों का निर्माण किया गया हमारे द्वारा। उसके बाद में ग्रेवल रोड बनाए गए, एक अच्छे सुदूर सड़क बनाई गई, तालाब बनाए गए। वर्तमान में आप जीरापुर से जब इधर आते गागोरनी तब गौशाला का निर्माण हो चुका है कंप्लीट। अगले जैसे ही नया सरपंच जो अगर जनता का आशीर्वाद रहा और हम वापस से बैठे तो तुरंत उसको स्टार्ट शुरू।
इस बार के इस बार किसको उतारा है आपने?
इस बार हमारे प्रत्याशी प्रजापति समाज के प्रतिनिधि हैं, बहुत ही बुजुर्ग और अनुभवी हैं रामनारायण प्रजापति जी। उनका चुनाव चिन्ह है नारियल का पेड़।
नारियल का पेड़ है।
इससे आशीर्वाद पाने के लिए जनता का हम मैदान में उतरे हैं और जनता अगर चाहेगी तो फिर से हमें सेवा का मौका देगी।
गागोरनी में ऐसी कौन सी कमियां रह गई थी, कौन से ऐसे काम रह गए थे जो आप पूरा करवाना चाहते हैं?
सबसे जो यहाँ का जो वर्ग है, मतलब अस्सी परसेंट जो वर्ग है वो किसानी, खेती किसानी से रिलेटेड है, तो लगभग सब मध्यम वर्ग से भी नीचे के लोग निवास करते हैं। तो पूर्व में क्या हुआ, जब शेख सूची जो बनी थी आवास की, उसमें कुछ लोग नाम छूट गए थे। फिर हमने दो सौ ढाई सौ के लगभग की सेक सूची थी, फिर हमने साढ़े तीन सौ के लाख नंबर और जोड़े थे, लेकिन किसी टेक्निकल इश्यू के सौ डेढ़ सौ नाम वापस से रिजेक्ट हो गए। दो सौ इकतीस की हमारी सूची है। तो हमारा पहला प्राथमिकता में रहेगी जो आवास प्लस में और सेक सूची में भी जो रह गए, सबसे पहले उन लोगों को आवाज़ दिलाना।
पक्का दिलाएंगे?
पक्का बिल्कुल दिलाएंगे।
कैमरे के सामने वादा कर रहे हैं।
कैमरे के सामने बोल रहे हैं और इस बात से पलटे हम तो आप वापस इंटरव्यू को रिपीट चलाइएगा।
बिल्कुल, गांव वालों को मैं नंबर दे रहा हूँ, स्क्रीन पर नंबर डाल रहा हूँ भाई साहब, स्क्रीन पर नंबर डाल रहा हूँ। अगर कोई कमी हो इस काम में तो फ़ोन लगाकर बुलाइएगा, इसी इंटरव्यू को दोबारा चलाएंगे।
बिल्कुल, हमारी पूरी कोशिश रहेगी यहाँ से गागोरनी से लेकर के वो जिला पंचायत तक हम इस चीज़ का आवाज़ उठाएंगे और एक एक व्यक्ति को जो पात्र है उसको आवास योजना का लाभ दिलाया जाएगा। और हर योजना का मतलब अगर कोई व्यक्ति अगर पेंशन के लिए है तो उसको पेंशन दिलाई जाएगी, विकलांग पेंशन है, विधवा पेंशन है, हर योजना का लाभ, संबल योजना जो सरकार के द्वारा चलाई जा रही है उसका भी संपूर्ण लाभ सर मतलब जनता को दिलाया जाएगा।
अच्छा, सड़कों सड़कों और नालियों में कुछ कमी रही हो तो?
हाँ, कुछ कमियां रह गई हैं, हमने प्रस्तावित कर रखा है, डीपीआर में भी ले चुके हैं, लेकिन अब कोरोना काल आ गया था, उसके बाद में राशि में कहीं ना कहीं देरी हुई है, तो हमने वो राशि कहीं और जगह यूज़ कर ली उसको। तो अब जैसे ही राशि आएगी वैसे वो नालियाँ जो बची हुई है उसका भी काम पूरा किया जाएगा। एक, एक रोड बचा हुआ हरिजन समाज मोहल्ले का, वही पूरा कराएंगे और जो भी काम है हमारे द्वारा वो पूरा करेंगे। बिल्कुल
मतलब हरिजन मोहल्ले को वादा दे रहा है कि रोड पक्का बन जाए,
बिल्कुल पक्का रोड बनेंगे, बनाएंगे। वादा नहीं था उसके बावजूद भी हमने आधा रोड तो बना दिया है, लेकिन राशि में ख़त्म हो गई पंद्रह वित्त की, तो वो जैसे आएगी वो पुलिया बना के उसको पूरा करेंगे बिल्कुल। और अभी एक विधायक निधि से भी एक गोष्ठ वो क्या बोलते हैं सामुदायिक भवन का निर्माण है, कल से उसका काम शुरू हो जाएगा।
कल से काम शुरू हो जाए।
जी बिल्कुल।
अच्छा, गागोरनी पंचायत में पांच गांव जुड़े हुए हैं, कौन कौन से गांव जुड़े हुए हैं और उन गांवों में क्या क्या कमियां महसूस होती है आपको?
एक तो गागोरनी है मेन, एक मानपुरा लिम्बोदा है और एक गुराड़ा है, हरिजन बस्ती है और एक लंका बल्डी है। तो सबसे बड़ा गांव गागोरनी लगता है उसमें। तो गागोरनी में मेन समस्या है पेयजल की, तो उसके लिए नल जल योजना चल ही रही है, बाकी और किन्हीं और निजी या शासकीय ट्यूबवेलों के माध्यम से उसकी पूर्ति हो रही है। सबसे मेन समस्या एक तो किला परिसर, यहाँ पे स्कूल लगता है, वहाँ पे वहाँ पे एक सीसी रोड की आवश्यकता है, तो वो हम पूरा करेंगे। वहाँ लाइब्रेरी के लिए हमने मतलब उसका प्रपोजल दे चुके हैं, एक लाइब्रेरी की वहाँ पे ज़रूरत है। उसके बाद में बच्चे बैठते उसके लिए डाइनिंग हॉल की आवश्यकता है मिड डे मील योजना के उसमें, वो हम पूरा करेंगे। और उसके बाद में स्ट्रीट लाइट की समस्या है, तो जैसे सर शासकीय तरफ अपनी राशि आएगी वैसे स्ट्रीट लाइट की समस्या जो है वो उजाले की समस्या है वो हम पूरी कर देंगे।
ये तमाम सारी समस्याएं हैं।
समस्या गागोरनी की है मतलब ये। और पास में गांव है लिम्बोदा, वहाँ पे क्या एक पुलिया की आवश्यकता है, तो उसके लिए हमने आदिम जाति कल्याण विभाग से उसमें फाइल लगा रखी है, वो जैसे पूरी होगी बारिश बाद में उसका काम हम पूरा कर देंगे, बस वहाँ पे सिर्फ एक। उसके बाद मानपुरा है, वहाँ पे भी एक वैसे तो रोड बना हुआ है सीसी रोड, लेकिन शमशान घाट तक जाने के लिए जो रास्ता है वो बारिश में दिक्कत आती है वहाँ पे। तो एक पुलिया के लिए हमने आर ई एस से प्रपोजल लगा रखा है, वो जैसे पूरा होगा वहाँ दो पुलिया है, उनको पूरा करके पूरा शमशान घाट तक का रोड कंप्लीट कर देंगे। और शमशान घाट वगैरह के पाँचों गाँव में प्रॉपर व्यवस्था है, हमारे द्वारा बनाए गए हैं, रोड भी है अच्छी जगह पे। उसके बाद में गुराड़ा है तो वहाँ पे जो सामुदायिक भवन का मैंने आपको बताया था उसका काम कल से शुरू हो जाएगा। उसके बाद में एक रोड है वो भी हम पूरा कर देंगे। और वहाँ पे सबसे मेन समस्या है वहाँ के लोग क्या है, मतलब सत्तर परसेंट लोग जो होते हैं वो बारिश के बाद में राजस्थान चले जाते हैं मजदूरी करने के लिए।
अच्छा।
हाँ, तो उन वहाँ मेन समस्या है कच्चे मकानों की, मकान कच्चे उनके, तो सबसे ज़्यादा आवास योजना की आवश्यकता वहाँ पे है, तो हम उनको पूरा करेंगे। कुछ तो सेक सूची में आ गए, कुछ आवास प्लस में और कुछ और नए जोड़ करके नाम आवास उनको देंगे।
आवास आवास उनको देंगे आप?
वहाँ मेन समस्या आवास की है, बाकी और वहाँ सीसी रोड वगैरह सब कंप्लीट है। और एक लंका बिल्डिंग है, वहाँ पे भी आवास की समस्या है और रोड की वो हम तुरंत पूरा कर देंगे,
जिन लोगों को आवास नहीं मिला उनको आवास देंगे।
उनका आवास देंगे बिल्कुल। और एक पांचों गांव के एक, एक सामूहिक समस्या है गायों की, तो गौशाला अभी बारिश में स्टार्ट मतलब शुरू हो जाएगी, बस आचार संहिता पूरी हुई, कुछ काम है उसका, मतलब कागजी काम बाकी है, बाकी पूरा होते हुए उसको गायों की समस्या को उसका
बरोलिया का जो गौशाला बना है आप एक बार देखिएगा, अच्छा लगा मुझे।
देखा मैंने। राम गोपाल जी गुप्ता जी वहाँ पे है, वहाँ परिचित हैं, बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और उन्हीं के तर्ज पे हमने भी मतलब वहाँ के तर्ज पे हमने ये देखा।
यहाँ की गौशाला मुझे अच्छी लगी, उसी की तर्ज पे यहाँ पे बनेगी गौशाला।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ बिल्कुल उसी के तर्ज पे काम करेंगे और उन्हीं के सानिध्य में ही करेंगे। <laughs> जी बिल्कुल।
बिल्कुल भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद है।
काम हमारे, और अगर ये काम अगर पूरे हमारे नहीं होते हैं तो आप इस इंटरव्यू को मेरा प्रमाण समझ लीजिए, साक्ष्य समझ लीजिए और वापस इंटरव्यू को चलाइए आप, बिल्कुल हमें कोई आपत्ति नहीं होगी।
नहीं बिल्कुल, वो तो वो तो नहीं,
मैंने बिल्कुल चलाइए आप, और फिर आप मुझसे ही पूछिएगा कि सर हमें चला रहे हो, मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ और जनता के बीच में आशीर्वाद पाने के लिए फिर से हम आपके साथ मैदान में खड़े हैं।
बिल्कुल
अगर आपको हमारा काम अच्छा लगा तो हमारा साथ दीजिए।
बिल्कुल। और सवाल की बात है तो वो सवाल तो मैं ज़रूर पूछूंगा, जनता के द्वारा ही पूछूंगा मैं, जनता को खड़ी करूंगा और आप आपसे सवाल पूछे जाएंगे, ऑन कैमरा पूछूंगा मैं, पक्की बात है, वादा ले रहा हूँ आप।
की बात है, मैं तैयार हूँ, वादा लेना, वादा किया मैंने आपसे।
अच्छा, अभी गांव में जब आप प्रचार करने जा रहे हैं तो कैसा माहौल है गांव में? क्या जनता आपको फिर से जिताएगी? क्या सरपंच की कुर्सी पर भाई साहब को बिठाएगी?
जी बिल्कुल, देखिए गांव की सरकार है, सौ लोगों में से देखिए पंचानवे लोगों का काम हो पाते हैं, पांच लोग फिर भी, क्योंकि सब चीज़ें हमारे हाथों में नहीं होती है, आप भी समझते हैं। कुछ चीज़ें सरकार की मतलब फंड की कमी से या कुछ टेक्निकल इश्यू आ जाते हैं बहुत सारे, उस वजह से पूरे रह जाते हैं। लेकिन मतलब अस्सी नब्बे परसेंट लोग हमारे साथ मतलब अभी भी है, कुछ लोगों की जो नाराज़गी भी है तो उनको हम बैठ कर पूरी करेंगे।
अच्छा, जो नाराज़ लोग हैं उनसे कुछ कहेंगे?
नाराज़गी तो क्या है लोगों की, मतलब किसी काम नहीं हो पाया कि भाई हमारा ये नहीं मिल पाया, तो उसको हम बिल्कुल वादा करके और अगले कार्यकाल में पूरा करेंगे।
अच्छा, जो नाराज़ लोग हैं उनकी लिस्ट बनाइएगा और उनसे पक्का वादा करेंगे आप?
बिल्कुल पक्का वादा करेंगे, बिल्कुल लिस्ट समझ लीजिए आप। और ये प्रत्यक्ष प्रमाण है कि उनका काम पूरा आने वाले एक से दो सालों में पूरा कर देंगे। उनके जो ये वादा रहा हमारा, बिल्कुल पक्का वादा एकदम।
ये वादा वादा है, पक्का वादा है। अच्छा, एक चीज़ और मैं कहना चाहता था आपसे कि जिस तरह से आपने पूर्व में कमान संभाली, लोग उससे कितना सहमत है?
सहमत है, लोग संतुष्ट है मतलब हमारे काम से, बिल्कुल। और मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ राजनीति के ही द्वारा, मतलब हमारा परिवार पिछले तीस सालों से गांव की सेवा में लगा हुआ है। मेरे पिताजी, हमारे दादाजी जो थे वो उप सरपंच भी रहे हैं, पहले चौकीदार थे वो, तो जहाँ भी लोगों को ज़रूरत पड़ती थी वहाँ लोगों के लिए खड़े होते थे, कहीं इधर उधर काम करवाना, मिलना, सब चीज़ें करते थे वो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
पंचायत में ठीक ढंग से काम होता है। ये चीज़ है कि जनता आप पे भरोसा कर ही ले।
भरोसा करे ले, बिल्कुल जी। मतलब निवेदन तो यही है सरकार से।
आपकी तरफ से अगर कुछ निवेदन हो गांव वालों के लिए, कुछ भावुकता से आप बोलना चाहते हैं कि कमियां रही हो या ना रही हो, किस तरह से आप पे भरोसा करे जनता, अगर बोलना चाहे आप?
जी देखिए, बिल पिछले 25 से 30 सालों से एक परिवार के रूप में सभी का साथ दिया है, सभी के साथ मिलकर काम किया है। चुनाव तो ये कि देखो आते जाते रहते हैं, ये तो एक माध्यम है जनता के बीच में उतरने का कि हम आपका काम करवाएंगे। बस यही कि अभी तो निवेदन कर सकता हूँ मैं कि साथ दीजिए हमारा, और जो भी कमियाँ रही है हमारी, देखो इंसान जो था गलतियों गलतियों का पुतला होता है, तो आप भी जानते हैं कुछ गलतियाँ हो जाती है कभी कभी, तो उनका हम बिल्कुल ध्यान रखेंगे और आज जो भी कमियाँ रही है हमारे कार्यकाल में उनको हम पूरा करेंगे। हाँ, और जो भी जनता के वादे हैं हम वादे करेंगे या उनकी अपेक्षा उन पर पूरा खरा उतरेंगे हम। अभी पेयजल की समस्या है तो लगभग आधे गांव में नल जल योजना सरकार के द्वारा जो आ रही है वो आधे गांव में पूरी हो चुकी है। किसी वजह से काम अधूरा पड़ा है बारिश की वजह से, बाकी वो भी दिवाली तक पूरा हो जाएगा, पक्का हो जाएगा, पूरा हो जाएगा।
पक्का हो जाएगा। अच्छा सरपंच जी, आपको प्रत्याशी जी को बुलाना चाहते हैं, थोड़ा सा चेहरा उनका भी दिखाना चाहते हैं और बोलवाना चाहते हैं जनता के सामने कि आपके प्रत्याशी को भी देख लीजिए आप। नाम बता दो आपको।
राम नारायण जी नाम है।
काय को चुनाव चिन्ह है?
नारियल को पेड़ है।
तो फिर जनता से मांगो वोट, कैसा मांगोगा आप?
मांगेगा नहीं हाथ जोड़ के।
काम पूरा होगो?
काम पूरा होगा नहीं।
पक्की बात है।
पक्की बात।
नारियल का पेड़ पे चुनाव चिन्ह है तुम्हारो, नारियल को पेड़।
नारियल को पेड़ है।
तो ध्यान रख जो उनको भी, बुजुर्ग व्यक्ति है। और हम जिसका भी इंटरव्यू करते हैं उसके लिए अपील ज़रूर करते हैं। अंत में कुछ एक चीज़ें रह गई हो तो आप बता सकते हैं, नहीं तो मैंने जो पूछना था मैंने पूछ लिया और जितने मेरे से सवाल बन पड़ते थे मैंने पूछे हैं।
पूछिए आप।
और मैं जनता को ये भरोसा दिलाता हूँ मेरी तरफ से कि जो जो काम इन्होंने बोले हैं अगर वो नहीं किए तो कोई हो ना हो, मैं आपके पक्ष में ज़रूर खड़ा रहूँगा। और मेरी तरफ से भी इन लोगों के लिए अपील है कि नारियल का पेड़ चुनाव चिन्ह है, नारियल के पेड़ पर मोहर लगाकर भारी मतों से इन लोगों को विजय बनाइएगा। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है भाई साहब। और मैं ये यकीन दिलाता हूँ कि वीडियो वाली कार्रवाई और कागज़ वाली कार्रवाई में बहुत फ़र्क होता है। ये सबूत के तौर पर हमेशा हमेशा के लिए रिकॉर्ड हो गई है ये वीडियो। पचास साल बाद भी अगर आप देखेंगे इसको तो आपको ये वीडियो नज़र आएगी हमारे चैनल पर, और आपको इनके वादों में कुछ खोट दिखे तो हमें संपर्क कीजिएगा, हम ये इंटरव्यू दोबारा चला करके इनके खिलाफ सवाल उठाएंगे, इनके इनसे सवाल पूछेंगे, दोबारा इसी दफ्तर में आएंगे और इनसे कड़वे सवाल पूछे जाएंगे कि आपने भाई साहब ये वादा किया था, ये पूरा नहीं हुआ। ये जनता को भरोसे के लिए हम बोल रहे हैं, जनता को भरोसा दिलाने के लिए बोल रहे हैं। हम हमारे भरोसे पर कायम रहते हैं, जुबान के पक्के रहते हैं। अगर कुछ प्रत्याशी बाद में डालम डोल करते हैं तो हम उनके साथ, गांव वालों के साथ खड़ा रहते हैं। बहरहाल जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, गागोरनी के लोग पांचों गांवों में इस वीडियो को फैलाइएगा ताकि आपके प्रत्याशी की बात जनता तक पहुंचे। इसलिए पहुंचे क्योंकि अगर आप विरोधी भी हैं इन लोगों के, अगर आप विरोधी भी हैं तो भी वीडियो को देखकर जनता तक पहुंचाइएगा, क्योंकि वो आपका काम है, वो आपका काम है और आपको वो काम करना चाहिए ताकि आपके जनप्रतिनिधि की बात जनता तक आसानी से पहुंच जाए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।